हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं कि अबाएंग शुषिघ है कि अबाएंग यूँपिए, इस झाल करो, अनलysłौ गई हम आइ। करेंप एक पर कर को करो जिस की घिर रड़ कर लेंदे में डठेंश लुफ बार्बियू लुफ टो लेख बार्ब लेख लुफ लेख स्थन लेख लेख ध्याख, पोन उठावów... ध्याफ, पोन उठाव... हैओ.... हैário? है lle, हेलो!! अ ना anodяжЖ werdeyeiegen... ध्याख, मैं gardening with Kartikk.. है। Kartikk? KartikkHow many years you are? जामाद । दिया मेरी बात सुनौ ! हेलो दिया क्या होवा ? तुम उत्ते घबराएवे वे तुम लग रहे हैं, सब ठीक है ना ? दामरपुर फॉरसिजर्म में सब ठीक है हैं ना ? दिया मेरी बात सुनौ ! मुझे तुमेह कुछ बता हैं क्या हुआ कार्टिक बोलो हेलो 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 कार्टिक, नेरी आवास आ रहे है मेरी आवास मुनाई दे रहे है हेलो सर, सब ठीक है? पता नहीं मेरी दोस्कार्टिका फोन था दामर्पूर फॉरेस्स इजव में वो ऑफिसर है काफी दब्राय वह लग रहा था ठीक से सुनाई भी ने दे रहा है, शायद मेटवक का इश हुए बस उमीद करता हूं के सब तीक हो सकता अच्छा अच्छा सर, पता नहीं कि मुझे सबगता है के कार्टिक की साथ जरू कुछ हुआ है एक बार उससे फोन पर पात कर लो तो मंचानत हो जाएगा यह भी तो हो सकता है कि ने ने टोक अच्छा ना उसकी वज़े से कार्टिक बात कर रहा था तो तो तुम्हे लगा वो घबराया हुआ है सर, सर यह रहे दामरपूर फॉरस्ट के एमर्जिसी लांगान नंबर शायद इन बेसे कुछ लगजा है हलो, कार्टिक कुमा से बात कर सक्का हूं मैं? अगर आप उनके अंदीम संस्कार के बारे में पूछ रहे हैं तो आज ही किया जाएगा उनके कोई फैमिली मंबर नहीं है इसलिए सब कुछ हमने अरेंज किया है क्या अंत्यम संसकार? क्या अंत्यम संसकार? हलो, मैं Senior Forest Officer Kartik Kumar की बात कर रहा हूँ, आपको मेरी आवास आरी है न, हलो हाँ मैं उनी के अंतिम संस्कार के बारे में बात कर रहा हूं सर, आज ही सुभे एक आदम खुर्चीते के अटेक में उनकी मौथ हो गई है हलो, हलो आप सुन रहे हैं, हलो सर कर रहा हूँ, किसके अंतिम संस्कार की बात कर रहा हूँ, कार्थिक है, सर, कार्थिक वो एक आदम को चीते ने उस पहमला किया, अब मर गया सर, माई कॉर्ड, सर, मुझे अभी डामर पुर्जाना हो गया, ठीक है, मंकाची तुम जाओ दाया के साथ दाया सर, यह कार्थिक क्या आपका बहुत पुराना दोस्ता, हाँ, मैं चौदे साल का था, जब मैं उससे मिला था, हम लोग 21 स्कूल में पढ़ते थे, और उस वक्त वो मेरा सबसे करीबी दोस्ता, बहुत ही साफ दिल का लगा, जानवर उसे प्यार करने वाला, जानवरों और जानवर की भलाई की बात क्या करता था, एक बहुत ही नेक दिल इंसान, कार्थिक बोलता से हैं, अबर काना रहे है, सब बताता हूं देया, तू चल, कार्थिक, तुमने कैंटी चे बिस्किट और खाना इसके लिए चुर रहा है था, हाँ, हमारे पास तो कैंटीन है, औ और रात को खाना भी मिल जाएगा, कि इनके पास तो नहीं कैंटीन है, नहीं कोई कुक, ये तो बे साहरे और बे जुबान है, मुझे यकिन ही नहीं होता कि जानवरा से इतना प्यार करने वाला इंसान, जानवरा के हाथों मारा गया है, आइसरव कर दो कर दो कर दो तर प्रफिसर कारतिक की मोद हाथ से गया वक्त ही हो गई थी और इस बात का आपकी तरह हमें भी बहुत दूखे सर हमें अच्छा लगा आप यहां हैं कारतिक के पास वैसे भी कोई फैमली नहीं थी जो उनके अंतिम संसार में शामिल हो पाते यह पूरी तरह चीते का किया हुआ हमला है यह मैं पूरे विश्वास के साथ कह सकता हूं और आप भी समझ सकते हैं क्योंकि आखिर आप भी सीडी ओफिसर हैं मैं एक सीडी ओफिसर के हैसे नहीं है कारतिक कदोस्मन के आया हूं ऐसा लगका है जैसे हमारे दामर्पूर वारेस्ट में हाथ्सों के एक लेहर सी चल पड़ी है अभी दू आप्ते पहली हमारे एक और भूशन भी एक हाथसे का शिकार हो गया है कि आए दिन ये चीता यहां पे इंसानों के अटाक करते हैं सर आए दिन तो नहीं लेकिन उस आदम खोड़ चीते का खौफ जरूर फैल चुका है लेकिन सर मुझे नहीं लगता के भूशन की मौद इस आदम खोड़ चीते की वज नहीं कर पाया जिसके कारण उसकी मौथ हो कई लेकिन सर अभी तक हमें इंफेक्शन और मौथ की असली वज़ा पता नहीं चल पाई क्या मैं बूशन की बॉड़िक देश सेपना हूं शूर सर आए सर यह है फॉरेस्ट ऑफिसर भूशन की नेज बॉड़ि भूशन के बॉड़ि पर कोई दवा काम नहीं कर रही थी हमने बहुत कोशिश की बचाने की बिहोशी के हालत में पता नहीं अजीबों गरीब बाते बोले जा रहे थे हां थी आया चीता भी आया मेरे को मा डालेंग की कॉंटेक्ट में आ गया था जिसका असर सीधा इनके दिमाद पर हुआ कुछ दिर पहले बेचेनी और दर्द से इनकी मौत हो गई मेरे दोसका अर्थिक की मौत हुई है चीता के हमले से और इस भुशन की मौत और भी पत्तर तरीके से इसका मतलब है जंगल में कोई ऐसे जहरेली चीज़ है जिसके उसे इसकी मौत हुई है और आप लोग फॉरिस्ट ऑफिसर होने के बावजित आप लोगो पता नहीं चला के जहरेली चीज़ क्या है और यह सब पिछले दो हटों के बीच में हुआ है और इससे पहले ऐसे कुछ हुआ नहीं है के अगदाए के न दोनों मौतों में कोई न कोई कोई कनेक्शन है हम भुभ जगा द न चाहते हैं जहां पे कार्टे की लाष मिली आप लों को हम लोग मानते हैं कि उसकी मौत जीता की हमले से हुई है उसोईसे एक बार वो जगा दे न चाहते हैं को प्रॉब्लम है? नो सर बस जगे तोड़ी खतरना के इसलिए जलिए सर अजिए सर आईसर जाणर में पकर लाएग नहीं पाता है। Sir, अगर जानमर अपने शिकार को पकड़ नहीं पाता है। तो उसी जगह उसका इंतिजार करता है। या पर चला जाता है। तोड़के यह बहुत अजीव है, sir? यह यह दरवाजा चीता नहीं तोड़ है न? हाँ, सर, अगर एक शेर या चीता जैसा ताकत वर जानवर भूका हो, तो वह आसानी के साथ दरवाजा तोड़ कर अपने छिगार पर अटेक कर सकता है और एक चीता नहीं इसा किया है, उसने कार्थिक को मारा और उसके बाद गसीड कर उसे शेट से बाहर ले गया, जहां पर हमें उसकी बॉड़ी मिली Sir, actually, ऐसे हाथ से पहले भी रिपोर्ट किये गए है, कि जानवर दर्वाजा या खिड़की तोड सकते हैं, अगर वह भूके हो या काफी गुस्स में हो तो Sir, क्या आपको अभी भी कोई शक है? नहीं, कोई शक नहीं है अच्छा, यह बताईए कि कार्थिक के बॉड़ी का पोस्टम तो किया गया ना? और भुशन का ब्लड अनलेसिस भी? हाँ, लेकिन क्यों? वो इसलिए कि हमें यह रिपोर्ट्स हमारे रेकॉर्ड्स के लिए चाहिए हम मानते हैं कि यह चीता नहीं किया है हाँ, हाँ, वाइनोट, मैंने यह कार्थिक के बॉड़ी को एक्जामिन करके पॉस्टम किया है वैसे कार्थिक के बॉड़ी में जानवर के बॉन्स और दातों के निशान मिले है मैंने अपनी रिपोर्ट्स तयार रखी है ओ, गुड वाकर्ज, डॉक्टर अवे से तुम यह रिपोर्ट्स और बाकी के सैंपल्स लेकि मुमबे चले जाओ और तुमको पता है नो सका क्या करना है मैं यही पे रोपड़ा हूं क्या हो गया भाई जाओ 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 जल्दी तुझे अरे क्यों हौन भालाए तेरा नियुमें जाओ पागल है क्या पागल है क्या अरेज आज आज अरे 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 कर दो, कर दो, कर दो. कि ऩुछाओ टुछ। मुछाओ। मुछ। टुछ। कि टुछ। टुछुकर टुछ। झाल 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 कार्टिक की मौत चीते के अटेक की वज़े से लिए, लेकिन ऑफिसर भुशन की मौत के बारे में जानकर हरानी होती है तो आपको पता चल गया कि वो एलेड़्जिक रियक्शन कैसे और किस चीज से हुआ है यह देखो बॉस इसकी वज़े से हुई इस पौदे से इस पौदे को डेंडरोस्नाइड मौराइडिस कहते है इसे डिम्पी डिम्पी ट्री भी का जाता है इसके फिजिकल कॉंटेक्ट में आते ही किसी की भी हालत मौत से भी ज्यादा बत्तर हो जाती है इसका जहर बहुत तेजी से असर करता है शरीर पर भी और दिमाग पर भी पिर चाह कोई इंसान हो चाह कोई जानवर हो इसके जहर की वजए से वो अपना मांसिक संतुलन खोनने लगता है तो बस इसमें कोई आश्यर है नहीं कि ओफिसर भुशन की ऐसी हालत होई उसकी जगे कोई भी होता, कोई भी उसकी यह हालत होती आपर ये भी तो हो सरता है कि एक हादसा हो यार ऐसे पौदे तो जंगलों में मिलते ही है बिल्कुल नहीं सर ये हादसा नहीं, ये जरूर एक साज़िश है क्योंकि ये डिम्पी डिम्पी पौधा ये तो इंडिया में उखता ही नहीं है ये सिर्फ इंडुनेश्य और साफी स्टेशन कंट्रीज के जंगलों में पाया जाता है इसका मतलब किसी ने जानमूझ कर किसी खास मकसद के लिए ये डिम्पी डिम्पी पौधा डामरपूर के जंगलों में लाया चाहतो इसी लिए पंकश में हम ला हुआ है कोई है जो नहीं चाहता था कि ऑफिसर भूशन का ब्लेट संपल हम तक पहुचे और हम उसकी मौत का सही कारण पतल लगा सके अब जित एक काम करो तुम और पंकश पौरंद या के पार चले जाओ क्योंकि हो नहों कोई नहीं कोई बहुत बड़ा राज चुपा है इस दामरपूर के जंगल में इसका मतलब है सर भूशन की मौत एक साजिश है और अगर ऐसा है तो हो सकता है कि मेरे दोस कार्टिक को भी किसनी जान बुचकर मारा हो सर सर आप मेरे फिकर मत कीजिए मैं ठीक हूँ पर अपना ख्यादर सूंगा मैं पको बात में फोन करता हूं सर ओके मेरा शक यकीन में बदल रहा है इस जंगल में कोई आदम खोरतो है तो अगर वो चीता नहीं है तो फिर कौन है अरे सुनी यह आफिसर भुशन उनका कमरा कौनसा है वो सामने वाला स्व यह जी थैंक्यू सर सबसे पहले जहर का असर बोशन के पैरों पर हुआ फिर वो जहर पूरी बॉडी में फैल गया तो यह है वो जहरी लेपाओ दे टिंपी टिंपी के पत्ते है जिसके विए से भुशन के शरीर में वो ऐलेजिक रियाक्शिन हुआ अरे स्की माथ अपरविट उस आदमकोर चीता को डूढ़ने का एक तरीका मिलके है रिसर्च से पता चला है कि फॉर्स्ट ऑफिसर्स जंगलों में जानवरों का बहेवियर और उन्हें ट्राक करने के लिए रेडियो कॉलर का इस्तमाल करते हैं रेडियो कॉलर्स तब बैसिकली ये रेडियो कॉलर्स एक टाकिंग डिवाइस है जिनकी मदद से हम यहां बैठे बैठे इस स्क्रीम पे जंगलों में जानवरों के लोकेशन और मूवमेंस को ट्राक कर सकते हैं और ये क्लर्ड दोट्स के लिए रेडियो क्रेटर्स के जरिए उस आदमकर चीते के बारे पता करने की कोशिश नहीं की सर सच तो यह है कि फ्ले तीं महीने से ये कॉलर डानिमाल जंगलों से अजीब तरीके से घायब होते जा रहे हैं और अभी हामें सिर्फ उनके रेडियो कॉलर्स जंगलों में बिल गुए हैं अब क्योंकि ये रेडियो कॉलर्स इन जाणवरों से अलग हो चुके हैं हम उन्हें ट्रैग भी नहीं कर पा रहें, अब हो सबता है कि वो आदम को टीकाउमी में सेखो अब सार इसी अजीब मामले वो एक साथ इमिस्टिगेट कर रहे थे ओफिसर भुषन और ओफिसर कार्थिक जंगलों से जानवर गायब हो रहे है अब वहाँ पर ये वालिट डिवाइस मिल रहे है, इसका क्या मतलब है इसका मतलब है जंगलों में जानवरों की तसकरी चल रही है अब ये बाद या तो आप लोगों को मालूम है और जानकर अन्जान बन रहे है पॉरिस्ट ओफिसर कार्थिक और भुषन की मौत कोई इत्फाक नहीं है हत्या है, हत्या नादया, अब टीक तो है ना? नहीं सर, यहां कुछ ठीक नहीं है सर मैंने सच का पता कर लिया है सर यहां इस जंगल में यह जानवर की तसकरी करने वाले काफी आक्टिवेस है और मुझे लगता है कि बुषन और कार्थिक इस केस पर इंडिस्टिकेशन कर रहे थे और श्याद उसे लिए मारे गए पुषन की मौत का सामान सर इंडोनिशय से आया है और यह मिड्लीस कंट्री इस इन तसकरियों के लिए एक बहुत-बड़ा मार्केट है तो हो सकता है तसकरियों की फंडिंग इनी देशों से होता हूं तो मैं इस केस के तह तक जाना चाता हूं सर ठीक है जाद रखना जलबाजी में को ही कदम खतरा बन सकता है इसलिए जलबाजी नहीं ओश्यारी से काम लेना और अवीजी तो अर्पंकेश तुम्हारे पास आ रहे है अपना ख्याल रखता है ठीक है ठीक है ठीक है साम आपके करना करें थांक्यू यह खर का पेदी लंकाठा है पता कर नहोंगा इस जंगल का बेदी कौन है आप मेरी टॉक्सिकोलोजी डिपार्टमेंट पर किसी से बात करना सकते हैं सर्थ, यह रही सारे पॉरेस्ट ऑफिसर के रूम भी चाहुए है सच कहूंतो हाँ उनकी गैर मौजूदगी में उनकी कमरों की तलाशी लेना सही नहीं रहेगा सर कहीं आप हम पॉरेस्ट आपिसर्स पर शक्तों नहीं कर रहे हैं सच कहूं तो हाँ फिलाल आप लोग इहीं पर रुखिये मैं सबके कमरों की तलाशी लेखे आता हूँ मैं सबके की पयाँ इहां करों कोो मैं सबक UVBS जय कमरी है कर दो हाँ क press क्पा क्या इह sights पर दोटी। दो उनकी मैंस अइक हो वाँ झाल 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 यह क्या है? वो बेड इन इंडोनेशिया किलो थेंकियो सार सर अब क्या हम ऑफिसर्स को क्लीन चित मिल सकती हैं? आपका शक दूर हुआ की नहीं हमते से? हाँ मैं जाता हुआ जाता हुआ जाता हुआ हुआ जाता हुआ वैसे यह ओफिसर्स किते मिल तक सो जाते हैं? सर यह कोई साड़े जस जारा होजी है? साड़े जस जारा बजया साड़े जस जारा बजया बब गुनाइट क्लिवट क्लिवट जारा इंच क्लिवट जारा जारा क्लिवट करन करें दो पूल आप Pr accustomed को हो ज 15 सिरा नख फिरश भिघ-र सुपना, भार सकते हैं चन कि शयी वार उन्ट फिर व्राब कह बीप्र व्रश बीपरine, दिसी लूए गिटार्ग कर दो बादИक कि वेड़ी खना है कि उपाँ पसे लगया कि बादागने ही शalis वेड़ा कि वेड़ोर कि वेड़ा कि पारश असलिए झाला है जी अचाना काईप का हुआ है? एए, सोचना भे मत. जे, तुम ठीक हो? फ्सक्र तुम्हे बारी दिया थै। I'm sorry sir. मैंने आपको पहिचाना नहीं. देखे, मैं अपने आपको बचाने के चकर में मैंने आपपर हमला कर दिया. I'm very sorry. Very sorry sir. Abjit, मुझे ते लगता यही वो आदमी है जो शिकारियों को जानवरों की इनफरमिशन देता है. और तो और, ओफिसर कार्थिक और भुषन की मौत के पीछे इसी कहाता है. क्यों? नहीं, बिल्कुल नहीं. मैं ही आपने लोगों को क्यों आरूँगा? और आप लोगों को ऐसा क्यों लगता है कि मेरे सम्मान्द हूं शिकारियों के साथ? तो एतनी रात को जंगल में चोड़ी छिपे कहा जा रहे थे? किस बात का डरता है? तो यह कोई तुमारा पीछा कर रहा है? नहीं, सर्ण. मुझे ट्रैकिंग से पॉल आगया कि एक राइनासौरोस एक गेंड आप पाँ घंटे से एक जगा लोकिशन में खड़ा है. यह आजब बात है सर्ण. क्योंकि कोई भी जंगली जानवा पाज घंटे तक एक ही जगा चुक्चाप खड़ा रह नहीं सकता. अगर वो जिन्दा है तो तो उसी लोकिशन को देखने के लिए, चेक करने के लिए मैं निकल रहा था. मुझे ऐसास हुआ कि कोई मुझे फॉलो कर रहा है, तो मुझे लगा हो ना हो वो शिकारी हो तो मैंने अपने शेल्फ डिदेंस में आप पर रामला कर दे है. अच्छा, ठीक है. और इसके बारे में क्या क्याना है? ये बियर कैन, इंडोनेशन बियर कैन, उसी देश का जहां से वो जहरीला पाउधा तिम्पी तिम्पी लाया गया था. इसकी वज़े से ऑफिसर भुशन की मौत हुई. बियर कैन, इसके बारे में मुझे खुझ भी नहीं पता है. एक मिनिट, एक मिनिट. क्या आप लोग मुझे इस केस में फसाने के कोशिश कर रहे हैं, क्या? ये बियर कैन हमें तुम्हारे कमरे में डस्पीन में मिला. सब्सुआ है? हट! आप ने मेरे रूम की तलाश ली, वो भी मेरे गैर मौजद्गी में. वह हलो! तुम्हारे सवाल का जवाब दो. यही तुम्हारे ठीक होगा. देखे सर, प्लीज. मैंने पिछले तीर मेने से शराब को हाथ तक नहीं लगा और आप लोग के… अच्छा? तो यह बियर तुम्हारे कमरे में कौन पे रहा था? कोई बार का अन्मी? हाँ! जस्तर, देखे, क्या है ना? मेरा भाई मेरे साथ रहता है. तो हो सकता है कि उसकी यह क्यान हो, लेकिन सर, इसे कुछ भी साबित नहीं होता, ना सर? को ने तुम्हार भाई अडिस्वा का है वो? यह, क्या हुआ? यह, यह लोग यहाँ? नहीं कुछ नहीं, वस थोड़ी सी मदद चहिए दे दिमारे. मैं, मैं क्या मदद कर सकता हूँ आप लोगों की? कर सकता हूँ, एक बढ़ना. यह, यह इस पाउच में से ज़रा इन पतों को पाहर निकालो. गालो? नहीं कर सकता हूँ मगर मैं शहता हुआ हुआ कि तूम निकालों अरंश Bayamagicą, क्या है, क्या है रूक मेंद ज़रा निकालों हुआ हुआ नहीं तूम्हारा हाथ पकट पकटके ब पत्ते नहीं जो तुम समझ रहे हैं, हाँ? हाँ हमें सब पता हैं, डिम्पी-डिम्पी के पत्तों के बारे में भी और जंगल में चल रही तसकरी के बारे में भी तुम ये बताओ, तुम इसमें कैसे जुड़े हुए हो अब जल्दी बताओ, ने तो असली वाले पत्ते लियाओंगा नहीं नहीं, सर प्लीज पत्ते मत लेगें, सर में बता दाओ ना, सर सर, एक्चुली मैं वो कॉलिज के एक्जम में पेल हो गया था तो अब क्या प्लान है तुम्हारा फीचर का? हाँ? जानवर मतलब मेरे बास एक अच्छा ओफर है, अगर तू इंट्रस्टेट हो तो ओफर? कैसा ओफर? जानवर मढने के बाद उनकी कीमत और भी बढ़ जाती है, उनका पंजा, उनकी खाल, उनके दान्त तू समझ तो रहा है न? बाग, हिरन, हाथी तुम कहना क्या चाह रहे हो? देख, तुझे बस हमें इन्फोर्मेशन देनी है, और पैसे कमाने है बागी हम संभाल लेंगे तुमसी स्नापशॉट की वज़े से तसकर सारे जानवरों के लोकेशन को ट्राइक करते थे दंदल में विकी! बाग, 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 तुमने मेरा भारवसा तोड़ दिया शर्मान जे ये तुम्हे, इतनी छोटी से उमर में इतना गंदा काम करते हो तुम चंद पैसों के लिए बेचारे बेजुमान जनवरों की बली चड़ा दी तुमने कुछ पैसों के लिए तुमने फॉरेस्ट ऑफिसर भुशन को इतनी दर्थनाक मात दी नहीं सर, सर मैने जान बुच्ट के भुशन भायों को नहीं मारा सर अक्चली भुशन भायों कार्तिक भायों को इस तसकर के बारे में मालूम पढ़ गया था और उन तसकरों नहीं मुझे वो डिम्पी डिम्पी बादों के पते भुशन भायों के जोतों में डाने के लिए का है सर, लिकिन मुझे सच में नी बताता सर कि ये दिंपी-दिंपी बादोres के पते इतना हैं सर सर, मुझे तब नहीं में मालूम था कि भुषंद था कि इतनी दर्दनाग मोध होगी उन्हों ना उन्होंने तो मुझे बुला था कि उनको बस मामुली सा दर्द होगा सर अचा उन तसकरों से तुम तुम मिले ओ आमने सामने जी सर जंगल में एक खास जगे पे हम लोग मिलते हैं सर और वहें बे हम सारी इंफोमिशन एक्षेंज करते हैं इंफोमिशन के बदले सर वो लोग मुझे डे सारा पैसा और विदेशी बियर भी देते हैं सर हाँ हमने देखी तुमारी विलाइटी बियर अचा अब उन तसकरों से दुबारा कब मिलने वाले होतो कल सवेरे सर अब कल तुम अके ले नी जा होगे हम भी जाएंगे तुमारे सार लेकिन ये बात उनको पता नी चलने चाहिए नहीं सर इस बात तुम पर विश्वास कर सकते ने जी सर अचा-जचरों तुम दुम उन कि खजा हो अचा林 अचा यह और प्यचरों सार में आप चार्टिक पी मुट हाद ते गया वक्त ही हो गई थी और इस बात का आपकी थरह हमें भी बहुत दूख है समर, तूम, मुझे तुम पर पैले ही समझ लेना चीने था समर ने हमारी बहुत मदद की जानवरों की चोरी करने में और गशिकार करते में क्या बात है विक्की, बहुत बढ़िया, थैंक्स बिल्कुल सही जगे पर लाया ये से बहुत देर कर दिया, ओफिसर बाइचानने में और दिमाग लगाने में यह जगजाब यह जब पिल्कुल ठीक नहीं है वो, बिल्कुल ठीक नहीं है जिन सहरीले पत्तो ने पॉर्मस ओपिसर पोशल की जान ली थी अब वही जहरी ने पत्ते, इसकी भी जान लेंगे, है? जे तो लगा रहा कि CID आफिसेंस बड़े चलाख होते हैं, लेकि तुम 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 बड़े बेवगूफ निकले, याद? चोहर! जाखर है, जवारतम. Sorry officer, मिकी मेरा छोटा भाई है, और मैं अपने फ़र्द से भी जादे उसे पार करता हूँ, तो तुम नगों का साथ कैसे दे सकता हूँ, मैं? बिल्ला, ये क्या हो रहा है? ये स्टोडी का क्लाइमेक्स हो रहा है. बिल्ला, बिल्ला, ये तुम क्या कर रहा हो? हमने तुमें से अटी के बाले में सब कुछ बताया था ना, और तुम हमें ही मालना चाहते हो. मैं जेल में पूरी जंदीकी नहीं भीताना चाहते था, इसलिए में तुभारी मदद की. और तुम्हें हमेही दोका दिया विकी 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 दोके का दूसरा नाम भी तो बिल्ला है और वैसे भी अब तुम्हेरे किसी भी काम के नहीं रहे और यह जवाहर यह तो पहले ही अपने फर से गदारी कर चुका है और यह CID officers यह तो कतारों और घुनेगारों के लिए बहुत हानी का रख है तो इसलिए आज हम एक चोटा सा खेल के लेगे मौत का खेल मौत का खेल लेकिन उससे पहले मैं तुम्हारा एक डाउट क्लियर कर देता हूँ तुम यही सोच रहेंगा कि तुम्हारे तोस्त कार्ति को किस ने मारा उसे एक आदम खोर चीता ने मारा और जानते हो वो आदम खोर चीता था कुन मैं था मैं अब जानते हो कल सूबे की हैडलाइन क्या होगी CID officer अपजीज इन जंगलों में कहीं खो गए एपसी आएडियो उफिसर तया एक आदम कोंच चीते के हमले से मारे गए है नहीं आओ यह देख नहीं करे रहा हूँ बिल्ला? अज़ जाओ! अज़ जाओ! अज़ अज़ अच्छा लेओ? तुम्हें पता होना चाहिए, जान्रच बखायल हो जाता है तो आर भी खतर्राक हो जाता है बात लोगों पे तुमने ये इंपी-दिंपी पॉदा इस्तमाल किया है ना? अब तु भी इसका स्वाच चाले, चाले करसे लागा वह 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 गएर आफड से भाड़ हुआ आफ टा लो पाड़ लिए आव लिए नव पुम्राब लूत लगा हुआ लूब मिन लुम्राणल नवी लुम्राणल लूप नव्रव लूब लू़ यह देखो, अपने बिचायवे जाल में गिरके बमाराई है तो फिकर मकत रोते हैं काक्टर सालूंके ने जैरियोले पत्तों का अंटिडोट पहले ही डोण लिया है मुझे दुख इस बात का है कि काश कार्तिक ने मुझे पहले फोन किया होता है क्लिक थे शो लिंक और जो वाचिंग वाचिंग वीडियो तो